एक रन आउट से टीम इंडिया में मचा बड़ा बवाल, सूर्य ने किया आगे खेलने से इनकार, द्रविड़ परेशान। तो ऐसे में क्या कुछ है पूरी खबर की जानकारी और क्या बोले Suryakumar Yadav, सब कुछ बताएंगे इस वीडियो में। लेकिन उससे पहले अगर आप भी हैं टीम इंडिया फैन और साथ ही साथ सूर्य कुमार के, तो हमारी इस वीडियो को एक लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही comment में Suryakumar Yadav लिखना ना भूलें। तो चलिए अब इस रिपोर्ट की बात करते हैं। भैया वनडे वर्ल्ड कप 2023 में टीम इंडिया का भी आपको बता दें कि यहां पे 21वां वनडे मुकाबला खेला गया। जी हां, जहां यह मुकाबला भारत और न्यूजीलैंड के बीच खेला गया था। तो इस मुकाबले में जहां पे टीम इंडिया ने भले ही न्यूजीलैंड की टीम को 4 विकेट के रहते हरा दिया था, लेकिन ऐसे में एक वाक्य यहां पे ऐसा हो गया था जिससे क्रिकेट फैंस सभी परेशान हो गए थे। जी हां, दरअसल मिस्टर 360 डिग्री के नाम से मशहूर भारतीय बल्लेबाज Suryakumar Yadav रविवार को जब न्यूजीलैंड के खिलाफ वर्ल्ड कप 2023 में मैच में सस्ते में अपना विकेट गंवा बैठे, तो ये उनका वर्ल्ड कप डेब्यू मैच था। जी, Suryakumar Yadav 4 गेंद में 2 रन बनाने के बाद रन आउट हो गए। वहां जब आउट हुए तब उनके साथ क्रीज पर दिग्गज बल्लेबाज Virat Kohli भी थे और सूर्य और कोहली में तालमेल की कमी दिखी जो भारतीय फैंस को बहुत चुभ रहा था। दरअसल फैंस सोशल मीडिया पर इस बारे में काफी चर्चा कर रहे हैं। तो एक तरफ आपको बता दें जहां पे Suryakumar Yadav के फैंस Virat Kohli के फैंस से लड़ रहे हैं, तो वहीं Virat Kohli के फैंस Suryakumar Yadav के फैंस से लड़ रहे हैं। और इन सबको देखते हुए यहां पे अब अगला मैच टीम इंडिया का इंग्लैंड के खिलाफ है और इंग्लैंड के खिलाफ मैच से पहले Suryakumar Yadav ने एक बड़ी बात कह दी है। दरअसल उनका कहना है कि अब मैं अगले मैच में नहीं खेलने वाला हूं और इस बात को लेकर कोच द्रविड़ भी परेशान है। उनने कह दिया कि यहां पे मेरी कोई गलती नहीं थी, मैंने एक रन के लिए भागा ताकि कोहली भाई को क्रीज मिल जाए और वो जल्दी से और रन बना सके, लेकिन यहां पे मेरी भी थोड़ी गलती हो गई, कोहली भाई ने भी यहां ध्यान नहीं दिया, इसी वजह से आउट हो गया। लेकिन फैंस बार बार Suryakumar Yadav को ट्रोल कर रहे हैं। तो आपको क्या लगता है, क्या अगले मैच में Suryakumar Yadav खेलेंगे या फिर नहीं? अपनी राय नीचे comment बॉक्स में जरूर दीजिएगा। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।